सपा के राज्टी एध्यक्ष एवं पूर्व मुख्य मंत्री अकिलेश यादव के आज 47 वे जनम दिन पर सुबह से ही कारे करमों की शुरुबात हो गई है मुरादबाद में सपा कारे करताओं ने उनके जनम दिन का केक काट कर उन्हें बदाई दी करोना महमारी की चलते सपा प्रमुक ने अपने जनम दिन को बढ़े ही साथी के साथ मनारी कि अफील अपने कारे करताओं से पहले ही कर दिती आज पूर्मुक्री अकिलेश यादव का 47 वे जनम दिन हैं जिसे लेकर सपा कारे करताओं में खासा उस्सा है हाला कि आज पहुँचकर मार्क्स भीबाटे इससे पूर्व अग्लेश यादव की बिरभाईयों के लिए कुरान खानी भी कराई गई इस दोरान सबी ने कुरोना को जल्द खतम होने के लिए काई भी की आज हमारे लोग पिरिये राश्टी अध्यष आदर्णी अग्लेश यादव जी का 47 जनम दिन है और उनके कहने पर हमने इसे बहुत साथगी के साथ मनाया है ना किसी तरह का इसमें हमने फुदूर खर्चा करा है ना कुछ करा है और हम आज उनका जनम दिन मनाकर उनकी लंबी आयू की दूआ कर रहे है और हमने ये पुर्आन ख्रानी कराई है और हमने अल्ला से बहुत से दूआ कराई है कि अ लृत आला हिस उन्दूसतान के अंदर ये करो lobbis बिमारी आई है इस बिमारी को खतम फर्मा दे और तमाम आलम इंसानियत की इस बीमारी से हिफाज़त फर्माए और खासकर मुरादाबाद के लोगों की हिफाज़त फर्माए और इस बीमारी को और इस वबा को जल से जल खत्म फर्माने जिस तरीके से तमाम दुनिया का इंसान परेशान है उस परिशानी को देखते वे हमने ये कुरान खानी आज कराई है और अकलेश यादब जी के निये और तमाम उसके निये दौा का ये तमाम कराया है और हमें उमीद है कि 2022 के अंदर फिर दुबारा से अकलेश यादब मुक्मंतिरी बनने जा रहा है है जबी इस उत्तरपर्देश का विकास होगा जो चुमोखी विकास पूरे उत्तरपर्देश के अंदर 2012 से लेकर 2017 तक हुआ था वो अब 2022 से लेकर 2017 के बीच में पूरा विकास होगा